शासनपति श्रमण Bhagwan Mahavir स्वामी के चरणों में भावपूर्वक वंदन। असीम असीम उपकारी Rashtrasant परम Gurudev श्री के चरणों में भावपूर्वक वंदन। परम Gurudev श्री के ये तत्व के सेशंस हमारे जीवन के लिए एक प्रेरणा का स्रोत है, जिससे हम हमारी आत्मा स्थिति को जान सकते हैं, पहचान सकते हैं, जानकर पहचान कर उसे चेंज भी कर सकते हैं। जिसे हम प्रभु मानते हैं, प्रभु जिसे हम मानते हैं, वह प्रभु की जो आत्मदशा है, वह प्रभु की जो आत्मा स्थिति है, प्रभु की आत्मा स्थिति और आत्मदशा में और हमारी आत्मस्थिति आत्मदशा में क्या फर्क है? कोई फर्क होगा या नहीं होगा? हम जिसे प्रभु मानते हैं, क्या वे अनंत काल से ही प्रभु थे? क्या वे अनंत काल से ही सिद्ध बन गए थे? क्या वे अनंत काल से ही केवली थे? नहीं। एक ऐसा समय था जब प्रभु की जो आत्मा स्थिति थी वह आज हमारी आत्मा स्थिति है। जो प्रभु की आत्मदशा थी वह आज हमारी करंट आत्मदशा है। परंतु प्रभु ने पुरुषार्थ किया, प्रभु ने अपने कर्म के सामने युद्ध किया और धीरे धीरे प्रभु वितरागी बने, वितरागी से केवली बने, केवली यानी तीर्थंकर बने और अंत में सिद्ध बन गए। तो आज के दिन हम Jain दर्शन का एक ऐसा विषय समझेंगे जिससे हमारे अंदर में एक कॉन्फिडेंस आएगा, हाँ હું પણ પ્રભુ જેવો બની શકું છું, मैं भी प्रभु के जैसा बन सकता हूँ। जो प्रभु की करंट आत्मस्थिति है वह आत्मस्थिति फ्यूचर में मेरी भी बन सकती है। प्रभु कहते हैं कि संसार में एक्टिव होना, संसार में एक्टिव होना यही हमारे संसार का मेन रीजन है, यही हमारे कर्म का मेन रीजन है।
किसी एक ऑफिस में जब कोई एक पर्सन काम करता है तब उसका जिस प्रकार का लेवल होगा, उसकी जिस प्रकार की पोजीशन होगी ऑफिस में, उस प्रकार से उसे सैलरी मिलेगी। यदि आप हायर लेवल पे हैं तो आपको हाई सैलरी मिलेगी, यदि आप लो लेवल पे हैं तो आपको लो सैलरी मिलेगी। जिस प्रकार का लेवल उस प्रकार की आपकी सैलरी। बस उसी तरह कर्म की ऑफिस भी बहुत ही सिस्टमैटिक वे से वर्क करती है। जिस प्रकार के आपके भाव होंगे, जिस प्रकार के आपके आत्मा के परिणाम होंगे, जिस प्रकार की आपकी actions होगी, जिस प्रकार का आपका कषाय होगा, जिस प्रकार से आप आपके योगों को कार्य में प्रवृत्त करते होंगे, उस प्रकार से कर्म का बंध होता है। यानी कि जिस प्रकार का आपका आउटपुट, उस प्रकार से आपको कर्म की इनकम मिलती है। किसकी? कर्म की इनकम हमारे आत्म भावों पर, हमारे कषाय पर, हमारे आत्मा की जो स्थिति है, हमारे आत्मा के जो परिणाम है और जो हम, हमारी जो बॉडी है उसे हम योग, मन, वचन और काया के ये जो तीन योग है उसके ऊपर हमारे कर्म डिपेंड करते हैं। और आज हम Jain दर्शन का एक ऐसा विषय समझेंगे, विषय का नाम है क्रिया। क्रिया का अर्थ क्या है? हम जब छोटे थे तब स्कूल में ग्रामर सिखाया जाता था और उस ग्रामर में English में वर्ब और हिंदी में क्रिया कहते थे। क्या आज हम उस क्रिया के बारे में समझने वाले हैं? नहीं, स्कूल वाली क्रिया को नहीं समझने वाले। क्रिया यानी कि मूवमेंट्स, क्या हम आज मूवमेंट्स के बारे में समझने वाले हैं? नहीं, आज हम Jain दर्शन के एक ऐसे डीप सब्जेक्ट को समझेंगे, एक ऐसे विषय को समझेंगे जिससे हम हमारी आत्मा शुद्धि कर सकते हैं, जिससे हम हमारे पाप को रोक सकते हैं, जिससे हम हमारे पाप को कम कर सकते हैं। प्रभु ने फरमाया है कि कर्म बंध के दो मेन रीजन होते हैं।
जैसे मैंने अभी आपको कहा, एक होता है कषाय और दूसरा होता है हमारे योग। कषाय और योग, इन दोनों के कारण कर्म हमारे आत्मा से जुड़ जाता है। और क्रिया का अर्थ है योग की प्रवृत्ति, मन, वचन और काया के योग की प्रवृत्ति। मन, वचन, काया का जो योग है उससे हम जो कार्य करते हैं और कार्य करने के वजह से जो कर्म बंध होते हैं उसे क्रिया कहा जाता है। मैं वापस रिपीट करूंगी, योग की प्रवृत्ति उसे क्रिया कहा जाता है। योग मन, वचन और काया, इन तीन योग से हम जो कार्य करते हैं और इन योगों के कारण जो कर्म बंध होते हैं उसे क्रिया कहते हैं। योग कषाय के साथ भी हो सकते हैं और योग बिना कषाय के भी हो सकते हैं। इसलिए प्रभु ने दो प्रकार की क्रिया कही है। एक कषाय सहित की क्रिया, यानी कि जिस योग में कषाय इन्वॉल्व्ड है, जिस योग में कषाय मिक्स्ड है, उसे कषाय सहित की क्रिया कहते हैं, जिसे हम प्रभु की लैंग्वेज में सांपरायिक क्रिया कहेंगे। क्या कहेंगे? सांपरायिक क्रिया। कषाय प्लस योग, योग कषाय के साथ, कषाय सहित का योग, उसे सांपरायिक क्रिया कहते हैं। और जिसमें कषाय नहीं होता, जिस योग में कषाय नहीं होता, जो योग कषाय रहित होता है, उसे ईर्यापथी की क्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? ईर्यापथी की क्रिया, जिसमें कोई कषाय नहीं है, जिसमें कोई emotions नहीं है, सिर्फ एक्शन है, उसे हम ईर्यापथी की क्रिया कहेंगे। जिसमें emotions और एक्शन दोनों हैं उसे सांपरायिक क्रिया कहेंगे, और जिसमें सिर्फ एक्शन है उसे ईर्यापथी की क्रिया कहेंगे। आपने पहले गुणस्थानक के सेशन में भी यह समझा था कि कषाय का बंध कौन से गुणस्थानक तक होता है। तो कषाय का बंध ऐसा कहा जाता है कि जीव चाहे पहले गुणस्थानक में हो, यानी कि जीव चाहे मिथ्यात्वी हो, चाहे वह चौथे गुणस्थानक पे हो, यानी कि वह समकिती है, या फिर वह श्रावक है, फिफ्थ गुणस्थानक पे है, या फिर वह साधु है, सिक्स्थ सेवेंथ गुणस्थानक पे है, या फिर और विशुद्धतर परिणाम वाले साधु है, एट्थ नाइन्थ टेंथ गुणस्थानक में है, फिर भी कषाय का बंध निरंतर होता रहता है। फर्स्ट से लेकर टेंथ गुणस्थानक तक कषाय का बंध निरंतर होता रहता है। और जब तक कषाय हमारे आत्मा पर है, जब तक हमारे योगों में कषाय है, और उन योगों से हम जो कुछ भी कार्य करेंगे, जो कार्य करने से जिस प्रकार के कर्म बंध होंगे, उससे हमें सांपरायिक क्रिया लगेगी। कौन सी क्रिया? सांपरायिक क्रिया। इसका अर्थ है सांपरायिक क्रिया फर्स्ट से टेंथ गुणस्थानक तक जीव को लगती है। और जब जीव इलेवेंथ, ट्वेल्थ, थर्टींथ गुणस्थानक में आता है, तब उसे सिर्फ और सिर्फ ईर्यापथी की क्रिया ही लगती है। हीना दीदी, मेरा आपसे यह प्रश्न है, क्या तीर्थंकर प्रभु कर्म का बंध करते होंगे? क्या तीर्थंकर प्रभु कर्म का बंध करते होंगे? जो थर्टींथ गुणस्थानक में है, क्या वे कर्म का बंध करते होंगे?
बारहवें और तेरहवें गुण स्थानक में नहीं होता है। As we progress the गुण स्थानक, I don't think so कि ऐसा होता होगा।
सॉरी, आपका आंसर रॉन्ग है। ऐसा प्रभु ने कहा है कि जीव जब तक, जीव जब तक शरीर में है, यानी कि जब तक देह है, यानी कि जीव और आत्मा और शरीर का जब तक कॉम्बिनेशन है, जिसे हम योग कहते हैं, जब तक योग है तब तक कर्म का बंध होता ही रहता है, निरंतर कर्म का बंध होता ही रहता है।
मिच्छामि।
परंतु इलेवेंथ, ट्वेल्थ और थर्टींथ गुणस्थानक में योग है पर कषाय नहीं है, क्योंकि कषाय सिर्फ टेंथ गुणस्थानक तक ही होता है। तो इलेवेंथ, ट्वेल्थ और थर्टींथ गुणस्थानक में सिर्फ योग के कारण ही कर्म का बंध होता है, जिसे हम ईर्यापथी की क्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? ईर्यापथी की क्रिया। और ज्यादा डिटेल में हम समझेंगे। सांपरायिक क्रिया जो कषाय सहित की क्रिया है, यह कर्म जब बंद होता है तब यह कर्म की स्थिति क्या होती है, तब हमारे आत्मा के साथ क्या होता है। तो जब हम कषाय युक्त कोई कार्य करते हैं, जब हम कषाय से कोई कार्य करते हैं, तब जो कर्म बंद होता है वह कर्म का बंध, उसकी स्थिति और उसका अनुभाग, यह भी आपने पहले के सेशन में समझा है कि जब कर्म बंधता है तब चार प्रकार के बंध होते हैं, प्रकृति बंध, प्रदेश बंध, स्थिति बंध और अनुभाग बंध। तो जब कषाय से जो कार्य करते हैं और जो कर्म बंध होता है तब उसकी स्थिति और अनुभाग बहुत ही लंबा होता है। स्थिति यानी ड्यूरेशन, कर्म का आत्मा के साथ जुड़े रहने का ड्यूरेशन, टाइम स्पैन लंबा होता है। अनुभाग यानी कि इंटेंसिटी, और इंटेंसिटी भी तीव्र होती है। तो सांपरायिक क्रिया से, सांपरायिक क्रिया से जो कर्म बंध होते हैं, प्रकृति और प्रदेश बंध तो होते ही हैं, परंतु स्थिति और अनुभाग बहुत ही लंबे और डीप होते हैं। परंतु ईर्यापथी की क्रिया से जो कर्म बंध होते हैं, जिसमें कषाय नहीं है, तब वह स्थिति और अनुभाग का बंध नहीं होता। ईर्यापथी की, ईर्या यानी गमनागमन, चलना। आप जब चलते हैं तब एक स्टेप आगे, तुरंत ही दूसरा स्टेप आगे, तुरंत ही जो फर्स्ट स्टेप था उसे आप आगे करते हैं। तो ईर्यापथी की क्रिया को इस प्रकार से समझा जाता है कि एक समय के लिए कर्म आत्मा से बंद होता है। फर्स्ट समय में कर्म आत्मा से बंद होगा, दूसरे समय में ही वह कर्म का उदय होगा और तीसरे समय में वह कर्म आत्मा से निकल भी जाएगा। यानी कि ईर्यापथी की क्रिया में बहुत ही बहुत ही अल्प स्थिति, यानी कि एक समय के लिए ही कर्म का आत्मा के साथ जुड़ना होता है। तो तीर्थंकर प्रभु अपने योग से जो कार्य करते हैं तो उनके कर्म की स्थिति बहुत ही बहुत ही बहुत ही कम होती है। अब सांपरायिक क्रिया, सांपरायिक क्रिया पांच प्रकार की होती है। आपको पता है, आप प्रतिक्रमण के पाठ में चौथे श्रमण सूत्र में आप जब भी प्रतिक्रमण करते हैं ना, तब ये क्रिया के नाम आप बोलते हैं। क्या कहते हैं? पंचहिम क्रियाहिम, काइया है, अहिगरणियाय, पाउसियाय, पारित्तवणियाय और प्राणातिपातिका। क्या कहते हैं? काई यानी कि काई की क्रिया। पांच प्रकार के सांप्रदायिक क्रिया होते हैं। काई की क्रिया, अधिकरणी की क्रिया, प्राद्वेषी की क्रिया, पारितापनिक की क्रिया और प्राणातिपाती की क्रिया। अब आपको ये टॉपिक अच्छी तरह से समझ में आएगा। काय की क्रिया मतलब क्या? काय की क्रिया प्रभु कहते हैं कि आप जो कार्य करने वाले हैं उस कार्य का आप विचार करते हैं, उस कार्य के लिए आप आपके योगों को एक्टिव करते हैं, आप उस कार्य करने के लिए अपने योगों को एक्टिव करते हैं, यानी कि आप सोचते हैं या किसी को सिर्फ कहते हैं। आप सोचते हैं, आप रात को सोते समय आपने सोच के रखा है कि कल सुबह उठकर मैं स्नान करूंगा। प्रभु कहते हैं कार्य के लिए सिर्फ एक्टिव होने से ही, कार्य को सिर्फ सोचने से ही, कार्य के लिए अपने योग को सिर्फ प्रवृत्त करने से ही कर्म का बंध स्टार्ट हो जाता है। आपने सिर्फ सोचा रात को कल सुबह उठकर मैं स्नान करूंगा, प्रभु कहते हैं स्नान नहीं किया, सिर्फ आपने सोचा है कि मैं कोई कार्य करूंगा, प्रभु कहते हैं बस तब से ही उस कार्य के लिए जो आप हिंसा करेंगे, उस हिंसा से जो कर्म बंद होगा वह सिर्फ सोचने मात्र से, सिर्फ विचार करने के मात्र से ही कर्म बंद होने का स्टार्ट हो जाता है। हमारी आदत होती है कि काफी सारे वर्क का हम प्लानिंग करके रखते हैं, हम लिख कर रखते हैं, ओके इतने बजे मैं ये करूंगा, ये करूंगा। सिर्फ प्लानिंग करना कार्य का, माइंड मैपिंग करना, वर्क मैपिंग करना, वर्क मैपिंग या फिर कार्य के प्लानिंग करने मात्र से ही कर्म बंद होना स्टार्ट होता है। और उससे हमें जो क्रिया लगती है उसे कायिकी क्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? कायिकी क्रिया। स्नान नहीं किया है पर आपने सिर्फ सोचा है कि मैं स्नान करूंगा, तब से ही कायिकी क्रिया लगनी स्टार्ट हो जाती है। सेकंड क्रिया अधिकरणी की क्रिया। अधिकरण, अधिकरण का अर्थ है शस्त्र। जो कार्य आपको करना है उस कार्य के योग्य मटेरियल को गैदर करना। स्नान करना है, आपने रात से ही अपने कपड़े को तैयार कर लिया। आपने जो क्लोथ्स मॉर्निंग में स्नान करने के बाद आप पहनने वाले हैं उसे आपने आयन करके ठीक कर दिया।
स्नान करने जाने से पहले ही गर्म पानी आपने बना कर रखा, साबुन, सोप, शैम्पू, टम्बलर, बकेट, जितने भी शस्त्र हैं जो स्नान करने के लिए, जितने भी मटेरियल है जो आपको स्नान करने के समय काम में आएंगे, उसे गैदर करने मात्र से स्नान नहीं किया है, सिर्फ आपने उसे गैदर कर दिया है। प्रभु कहते हैं अधिकरणी की क्रिया लगनी स्टार्ट हो जाती है। सोच लिया, इसलिए काय की क्रिया तो लग रही है, मटेरियल गैदर कर लिया, अधिकरणी की क्रिया भी लगने लगी। यानी स्टेप बाय स्टेप आपके कर्म बंध में वृद्धि हो रही है, आपके कर्म बंध बढ़ रहे हैं। स्नान क्यों करना है? क्यों? डर है कोरोना लग जाएगा, बाहर गए हो, बाहर से आए, गर्म पानी से स्नान कर लेना है क्योंकि डर लग रहा है, कोरोना के प्रति द्वेष भाव है और अपने शरीर के प्रति राग भाव है। तो जिसमें राग और द्वेष के भाव होते हैं उसे प्राद्वेषी की क्रिया कहते हैं। कौन सी? थर्ड क्रिया, प्राद्वेषी की क्रिया। राग द्वेष युक्त किसी भी कार्य को करना, अपने शरीर देह के प्रति ममत्व भाव होना, अन्य के प्रति द्वेष भाव होना, या फिर अन्य के प्रति कोई राग भाव होना, और उस वजह से जो हम कार्य करते हैं, प्रभु कहते हैं प्राद्वेषी की क्रिया लगनी हमें स्टार्ट हो जाती है। अब तक स्नान नहीं किया है, आप सोचो, सिर्फ एक स्नान करना है, यह विचार मात्र से ही कितने सारे कर्म बंद होना स्टार्ट हो जाता है। कितनी क्रिया हमने समझी? कायिकी, अधिकरणी की और प्राद्वेषी की। फोर्थ है पारितापनिका क्रिया। पारितापनिका क्रिया यानी क्या? परिताप, किसी को वेदना देना, किसी को हैरान करना, परेशान करना, किसी को पीड़ा देना। आप जब स्नान कर रहे हैं, शावर के नीचे आप खड़े हुए हैं और जब पानी के ड्रॉप्स आपके शरीर पर गिर रहे हैं, तब उस पानी के बूंद में जितने असंख्यात जीव है, उस असंख्यात जीव को भयंकर भयंकर पीड़ा होती है। किससे? आपके शरीर के स्पर्श मात्र से ही उसे भयंकर पीड़ा होनी स्टार्ट होती है। तो किसी भी अन्य प्राणी को, छकाए जीव को पीड़ा देने मात्र से ही यह फोर्थ क्रिया पारितापने की क्रिया लगनी स्टार्ट होती है। या फिर आप किसी को मेंटली हैरेस करते हो, કોઈ તમને આવીને કહે કે હું તારાથી બહુ કંટાળી ગઈ છું, યાની કે એ તમારાથી જો કંટાળો અનુભવ કરતી હોય કોઈ વ્યક્તિ, तो इनो मतलब, इसका मतलब यह है कि वह सामने वाले व्यक्ति आपसे परेशान है, आपका कोई बिहेवियर ऐसा है जिससे वह मेंटली हैरस हो रही है व्यक्ति, तो आपको फोर्थ क्रिया यानी कि एक दो तीन तो लगती है, इन एडिशन फोर्थ क्रिया लगनी भी स्टार्ट हो जाती है। और जब आप स्नान कर रहे हैं और उन पानी के जीव की हिंसा होती है, प्राण की हिंसा हो जाती है, वह जीव मर जाते हैं, मृत्यु प्राप्त करते हैं, तब आपको प्राणातिपात की क्रिया लगती है। कौन सी क्रिया? प्राणातिपात की क्रिया लगनी स्टार्ट हो जाती है। प्रभु कहते हैं इस संसार में जितने भी जीव हैं, संसार में छदमस्त जीव है, यानी आप हो या हम हो, हम सबको तीन क्रिया तो अवश्य ही लगती ही रहती है। पहली तीन क्रिया कायिकी की, अधिकरणी की और प्राद्वेषी की क्रिया निरंतर हमें लगती ही रहती है, परंतु पारितापनी की क्रिया और प्राणातिपाती की क्रिया लगने देनी या नहीं देनी यह हमारे हाथ में होता है। आपको मार्केट जाना है, आप, आपने सोचा कि मुझे सब्जी परचेस करनी है, सोचने मात्र से ही काई की क्रिया। शाक मार्केट जाने के लिए आपने बैग ली, पैसे लिए, आपने पर्स ली, और यह लेने मात्र से ही आपको अधिकरणी की क्रिया लगनी स्टार्ट हो जाती है। क्यों लेना है, परचेस क्यों करना है? आपको आपके परिवार के प्रति राग भाव है, मैं अपने परिवार के लिए कुछ अच्छा बनाऊं, यह भाव है, यानी कि प्राद्वेषी की क्रिया लगनी स्टार्ट होती है। आप શાક માર્કેટ जाते हैं, ગુજરાતીમાં કહેવાય કે બેનો ત્યાં જઈને વીણવાનું સ્ટાર્ટ કરે, કેવી રીતે તમે ચેક करो, हाथ में लेकर नाखून मार मार कर सब्जी को चेक करते हैं। प्रभु कहते हैं उससे भयंकर पीड़ा होती है उस वनस्पति के जीव को, पारितापनिका क्रिया लगनी शुरुआत हो जाती है। और आप उस सब्जी को घर पे लेकर आते हो, कटिंग स्टार्ट करते हो, बॉईल करते हो, कुक करते हो, उस जीव की हिंसा हो जाती है। कौन सी क्रिया लगती है? प्राणातिपातिका क्रिया लगती है। इसलिए प्रभु हमें कहते हैं कि मेरा भक्त जो मुझे मानने वाला है वो शायद संसार में है, इसलिए उसे तीन क्रिया लगने वाली है, परंतु वह हमेशा अलर्ट रहता है कि उसे फोर्थ क्रिया और फिफ्थ क्रिया, पारितापनी की क्रिया और प्राणातिपात की क्रिया ना लगे। और उसका लक्ष्य एक ही होता है, संसार में हूँ इसलिए क्रिया लग रही है, परंतु जो सिद्ध बन गए हैं वह अक्रिया दशा में है, वह कोई भी प्रकार के कर्म का बंध ही नहीं करते। तो मेरा भी लक्ष्य यही है कि मुझे बंध से अबंध की दिशा में जाना है।
शासनपति श्रमण Bhagwan Mahavir स्वामी को भावपूर्वक वंदन। असीम उपकारी पूज्य Gurudev श्री के चरणों में भावपूर्वक वंदन। Generally, many a times the question arises in our mind that what could be the difference between Paramatma and me? Initially, even Paramatma was like us, then what is it that they became Paramatma? And if I want to become like him, what is the state of my soul? Paramatma has very clearly stated that the Atma and the soul, since there is a time, there's a soul, and neither of it has a starting point to it, and since then, Atma and the karmas are connected to each other. Now, what is the reason for this Atma and the karma to get connected? So today we're going to understand about the connection between the Atma and the karma and how it can help us to get rid from our pap karma, that is our sins. Now, since the existence of us is due to our activeness, and if you take an example of some, someone is working in an office, the person gets the salary depending on the position of the job he or she puts up into. Similarly, same is the level of our bhav, same is the level of our thought, same is the level of our activity through which we bond our karma bondages. Now, how do we actually understand? Because the karma bondages are quite systematic, and considering the level of these bondages depends on the actions and emotions. Paramatma has very clearly stated that the reason for the bondages of karma is nothing but your actions and emotions. And this action and emotions, the binding of this karma together with the passion and yoga is called as Kriya. In Agams, Paramatma has propounded two types of Kriya. The first one is Samparai Kriya and the second one is Iryapathic Kriya. Now, what do we understand with this word as Samparai Kriya and Iryapathic Kriya?
Now let's understand it when it's an Samparai Kriya, as we talked about in the earlier part, that any passion or any yoga, when it is performed, it leads to the bondages of karma. And when this bondages of karma, if there is any activity performed in it, if there is an involvement of passion, then it is called as a Samparai Kriya. Now, till the time this body and souls are combined, there is a bondages of karma which is possible. So even if there is one who lives in the worldly life and the one who has renunciated from worldly life, both of them do perform the bondages of karma, but the intensity and level of bondages of this karmas is quite different. Even if one who has achieved the Vitrakta or the one who has become Kevli, even there, there is a bondage of karma, but there the passion has been either subsided or has been completely destroyed. So the one in which there is an involvement of passion with it is called as a Samparai Kriya, and the one in which there is no passion but only yoga is involved in it, it is called as the Iryapathiki Kriya. Now we had understood that there are 14 steps for Gunasthana for one who can achieve or who can liberate themselves from their soul. So in that we understood that from Gunasthana from 1 to 10, it leads to a Samparai Kriya, and from 11, 12th and 13th Gunasthana step is the Iryapathiki. The time span for this Iryapathiki Kriya is quite short. It's the first second you bind the karma, the second minute you experience it, and the third second you completely wither off. In simple words to understand is if any dust particle gets stuck to a wet cloth, what does it happen? It sticks to it and it leaves there for a longer time. But if any dust particle gets stuck to a, any dry cloth, it withers off very instantly. Same is this Iryapathiki and the Samparayiki Kriya. So the one which sustained for the longer time is the Samparai Kriya, and this Samparai Kriya is further divided into five categories, that is Kaya, Ahigaraniya, Pausya, Paritavaniya and Panaivaya Kriya. We have heard about this word when we do the fourth Shaman Sutra in Pratikraman, that these five categories are the Samparai Kriya. Now, understanding what are this Kaya, Ahigaraniya, the first one, the Kaya, simply means is the activation of your bhav. That is, whatever comes in your mind, when you think about it, you've not yet performed it, but just it's in your thought process, it is called as the Kayiki Kriya. Now, as in, take an example, that if you consider that you want to go and take a shower, and when you're going and taking a shower, you have just thought about it, you've not taken yet, it leads to the start of this Kayiki Kriya. The second category is the Adhikariniki Kriya, which simply means that when you want to perform any activity, you get the material things ready for you. So in case of your example where you said that if you want to go and take a shower, but for taking a shower, you get the hot water ready, you get your clothes ready, So all getting your, making sure that you have a shampoo and soap with it. Now making this material ready for doing any activity, that is your second category of Adhikaraniki Kriya. The third category is Pausya, which is also known as Pradveshiki Kriya, which means that if there is an attachment or aversion, either of any of your activity when you perform to it. For example, you want to take a shower, but you are quite attached to your body and you do not want your body to get spoiled over, and you think of, no, I need to go and take it because you are connected to your body. That leads to your third category, which is Pausya Kriya. The fourth category is Paritapniki Kriya, which simply means that if you're doing any activity, but while performing that activity, if you're going to harm any other living beings, then it is called as Paritapniki. For example, when you think about taking a shower, and when you stand under the shower rod and those water droplets touch your body, those water bodies, they do experience extreme pain, and that extreme pain is your fourth Kriya. So harassing anybody or giving torture, mental torture to anyone, leads to the fourth Kriya, that is Paritapniki Kriya. And the fifth category is Panai Vai Kriya, which means that it's just not harming any living being, but at the same time, while you're harming or hurting them, they get died off. So that is actually your fifth category, which is Panai Vai Kriya. These are the five categories of Kriya what we talked about. So any of this Kriya leads to your bondages of karmas, and this bondages of karmas leads to your combination of this body and the soul. So if you want to get rid of this body from your soul, the first thing is stop the bondages of karma. And to stop the bondages of karma, one needs to understand these five kriyas, because at the end, this five kriya leads to the end of bondages of karma. So to understand this five kriyas, even though if you're going to perform the activity, in that activity, how you can be alert towards it, how you can make it a point that even while performing these activities, you can get rid from your pap karmas and you can make sure that you can bind your punya karmas, is what our alertness all about.